बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा लेक्चर नंबर 16 है, that is related to the technical SEO। अभी तक हमने जो इस कोर्स में पढ़ा है वो keyword research, niche research, on page SEO complete कर चुके हैं। अभी हम Technical SEO की तरफ मूव कर रहे हैं। लेकिन लास्ट टाइम भी मैंने आप लोगों को काफ़ी डिटेल में examples देकर समझाया था कि ऑन पेज SEO क्या है और Technical SEO क्या है और इसमें फ़र्क क्या है। ठीक है, मैं थोड़ा सा ब्रीफली बता देता हूँ कि जो ऑप्टिमाइजेशन या जो टेक्निक optimize करने की, रैंक करने की आप एक पेज के ऊपर अप्लाई करते हैं, किसी पर्टिकुलर पेज के ऊपर किसी वेबसाइट के, वो ऑन पेज SEO में आता है। और ऐसी टेक्निक जो ओवरऑल पूरी वेबसाइट के लिए अप्लाई की जाती है उसे नॉर्मली On-Site SEO कहा जाता है और On-Site SEO को ही Technical SEO कहते हैं। Technical SEO के लिए हम On-Site SEO का वर्ड भी यूज करते हैं। इसके लिए हम एक और वर्ड भी यूज करते हैं, Advanced On Page SEO। ये सारी एक ही चीज़ है। बेसिकली इसमें मेन मकसद ये होता है कि वेबसाइट को टेक्निकली इस पॉइंट से प्रेजेंट करना जिस तरह Google चाहता है। बेसिकली जो SEO है ये हम अपने लिए नहीं कर रहे, एक्चुअल में तो SEO का मतलब है कि हम सर्च इंजन की हेल्प कर रहे हैं उसे अपनी वेबसाइट के बारे में इजीली अंडरस्टैंड करने के लिए। हम SEO किस तरह से हेल्प करते हैं कि जो SEO के एल्गोरिदम के लिए आसान हो, आसान हो जाए ताकि वो हमारी वेबसाइट को रीड कर सके और समझ सके। अब उसमें जो टेक्निकल का पोर्शन है उसमें ज़्यादातर जो चीज़ें होती हैं वो डेवलपर के एंड पर होती हैं, डेवलपमेंट की साइड पर होती हैं। इसीलिए ही इसे Technical SEO कहा गया है क्योंकि इसमें कोडिंग और डेवलपमेंट इन्वॉल्व होती है। लेकिन as being an SEO expert आपको इन तमाम Technical SEO का पता होना ज़रूरी है। चाहे आप अपने डेवलपर से सेट करवाएं या आप खुद करें, वो बात की बात है। लेकिन अगर इवन आप खुद नहीं भी सेट कर रहे, अपने डेवलपर से करवा रहे हैं, तो भी आपको इन चीज़ों का पता होना ज़रूरी है। अगर आपको पता होगा कि ये सही है या गलत है तभी आप उसके ऊपर कोई एक्शन ले सकते हैं। अगर आपको ये पता ही नहीं चल रहा कि ये जो काम किया हुआ है, जो ये SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से गलत है, Technical SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप उसे सेट भी नहीं करवा सकते। ठीक है, तो आज हम इसको ब्रीफली थोड़ा सा स्टडी करते हैं कि ये Technical SEO है क्या और इसको हम कैसे मेजर या डिटेक्ट या चेक करते हैं। ओके।
अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है SEO में, ये हमारा बेसिकली चैप्टर नंबर फोर है On-Site SEO का। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है इस पूरे चैप्टर में या इस पूरे टॉपिक में वो है Bounce Rate. Bounce Rate भी नहीं, बेसिकली ये चीज मेजर की जाती है on the base of user experience. Basically user experience ही सब कुछ है। हमारी जितनी की जितनी भी SEO है, पूरी की पूरी SEO User Experience के अगेंस्ट खड़ी हुई है। अगर User Experience अच्छा है तो हमारी वेबसाइट की रैंकिंग ऑटोमेटिकली होना शुरू हो जाएगी Google में। अगर हमारी वेबसाइट का User Experience बहुत बुरा है तो Google हमारी वेबसाइट को रैंकिंग कभी भी नहीं देगा। अब मेन चीज यह है कि User Experience है क्या और Google इसको मेजर कैसे करता है। बेसिकली User Experience ये है कि जब एक यूजर आपकी वेबसाइट पर आता है तो वो आपकी वेबसाइट पर आकर कैसे बिहेव करता है। वो आपकी वेबसाइट चेक करता है, स्क्रॉल करता है, कितनी देर के लिए करता है, कितने पेजेस करता है। There are so many different parameters. Google के पास मेजर करने के लिए एक सबसे इजी वे जो है ना, वो दो चीजें होती हैं। The one is bounce rate, ये User Experience को मेजर करने के लिए, और दूसरा होता है Session Time. ठीक है, Google ये देखता है कि जो बंदा आया उसने कितनी देर के लिए वेबसाइट को विजिट किया, कितनी देर वो मेरी वेबसाइट पर स्टे करके गया। और Bounce Rate किसे, कोई आप में से मुझे बताएगा व्हाट इज Bounce Rate? किसी को पता है? जल्दी से जरा मैसेज करके मुझे बताएं कि व्हाट इज Bounce Rate, अगर आप में से किसी को पता है। बेसिकली Bounce Rate कहते हैं कि अच्छा, coming on website and exist on the same page, yes true, user leave कर जाए अगर, okay, percentage of visitor that leaves a web page without taking any action, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही है जी। Bounce Rate बेसिकली कहते हैं कि अगर एक यूजर आपकी वेबसाइट पर आ रहा है तो उसने उसी पेज से अगर लीव कर दिया, ठीक है, अगर मैंने एक वेबसाइट ओपन की, ठीक है, और बगैर कोई दूसरा पेज विजिट किए या बगैर कोई एक्शन लिए उसी पेज से ही मैंने लीव कर दिया, बंद कर दिया, तो वो Bounce Rate काउंट होगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको लाइव एग्जांपल करके दिखाता हूँ। मैं गया, मैं जाके Google करता हूँ जी advantages and disadvantages of internet.
ये चीज Google की। अब मैंने फॉर एग्जांपल ये एक वेबसाइट है ए प्लस टॉपर, मैंने इसको ओपन किया, मैंने इसको देखा, ओके, मैंने देखते ही मुझे लगा कि यार ये शायद मेरे लिए यूजफुल नहीं है या ठीक नहीं है। मैंने क्या किया, इसको बंद कर दिया। अब बेसिकली क्या हुआ, अब एक Bounce Rate क्रिएट हो गया। क्यों? क्योंकि मैं एक वेबसाइट पे गया और उसका कोई और पेज विजिट किए बगैर जिस पेज से एंट्री की उसी पेज से ही एग्जिट कर गया। मेरी बात फॉलो कर रहे हैं? जिस पेज से मैंने एंट्री की वेबसाइट में उसी पेज से मैं एग्जिट कर गया without going to any other page. तो बेसिकली ये क्या है, ये Bounce Rate है। अब फॉर एग्जांपल एक और वेबसाइट खोली, अब मेरी एंट्री हो गई इस वेबसाइट में इस वाले पेज के थ्रू। अब अगर मैं यहाँ से इसको रिमूव कर देता हूँ या बंद कर देता हूँ तो बेसिकली क्या हो जाएगा, एग्जिट हो जाएगा। एग्जिट होते ही सेम पेज से एग्जिट हुआ, अगर सेम पेज से एग्जिट हो गया तो क्या हो जाएगा, Bounce Rate क्रिएट हो जाएगा। अब अगर मैं यहाँ जाने की बजाय, सॉरी, इस वेबसाइट को बंद करने की बजाय मैं इसका कोई दूसरा पेज विजिट कर लेता हूँ। मेरी बात फॉलो कर रहे हैं? अब बेसिकली मैंने वेबसाइट एग्जिट नहीं की, मैंने उसकी बजाय कोई दूसरा पेज विजिट कर लिया, तो अब Bounce Rate क्रिएट नहीं होगा। समझ लग गई? नहीं जी, स्क्रॉल कर भी लें तब भी कोई मसला नहीं, अगर स्क्रॉल कर भी लेंगे, देखिए मैंने पहले वेबसाइट पे स्क्रॉल भी किया था ना, स्क्रॉल करके एग्जिट किया था, तब भी Bounce Rate क्रिएट होगा। समझ लगी ये बात? तो ये चीज Google मेजर करता है कि मेरी वेबसाइट पे सौ बंदे आए, सौ में से कितने बंदों ने जिस पेज से लैंड हुए उसी पेज से बाहर चले गए। अगर फॉर एग्जांपल सौ में से तीस बंदे बस वही पेज विजिट करके चले गए जिस पेज पर वो आए थे, उन्होंने कोई दूसरा पेज ओपन नहीं किया, और सत्तर बंदों ने दूसरा पेज विजिट किया, तो इसका Bounce Rate क्या होगा, थर्टी, थर्टी परसेंट। सौ में से थर्टी लोगों ने सेम पेज से एग्जिट कर दिया, तो मेरी वेबसाइट का Bounce Rate थर्टी परसेंट हो जाएगा। मेरी बात फॉलो कर रहे हैं? समझ लग रही है? मुश्किल तो नहीं है ये भाई। जिस वेबसाइट, अगर मैं किसी वेबसाइट में जिस पेज से एंट्री करूंगा या जिस पेज से लैंडिंग करूंगा और उसी पेज से मैं अगर एग्जिट कर दूं बगैर कोई दूसरा पेज विजिट किए, तो वो क्या होगा, वो Bounce Rate काउंट होगा, Bounce Rate में कंसीडर होगा।
समझ लगी? अगर मैं जिस पेज से एंट्री किया और उस पेज से एग्जिट करने की बजाय कोई दूसरा पेज भी ओपन कर लेता हूं वेबसाइट का, ठीक है, तो फिर क्या हो जाएगा बेसिकली, फिर Bounce Rate काउंट नहीं होगा। यहां तक Bounce Rate की समझ लग गई आपको? Bounce Rate में अगर किसी को कोई क्वेश्चन है तो वो पूछ लें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखें अब सारे के सारे SEO मैं बेस करके बैठा हूँ Users Experience के ऊपर, और Users Experience काउंट करने के लिए दो सबसे इंपॉर्टेंट, वैसे तो काफी सारे पैरामीटर हैं Users Experience के, बहुत सारे पैरामीटर हैं, लेकिन ये दो वो बेसिक पैरामीटर हैं जिसके ऊपर सारे की सारी थ्योरी बिल्ड होती है। सही, चलें। अच्छा, Bounce Rate की आपको समझ लग गई। अब आ जाते हैं Session Time. कोई बताएगा कि Session Time किसे कहते हैं? जल्दी से मुझे बताएं Session Time किसे कहते हैं? What is session time? कोई यूजर कितनी देर वेबसाइट पर रुका, ठीक है, कितने टाइम यूजर ने स्टे किया, बिल्कुल ठीक है जी, बिल्कुल सही बताया है कि अगर मैं एक वेबसाइट ओपन करता हूं, ठीक है, और उस वेबसाइट पे कितनी देर तक मैं स्टे करता हूं, कितनी देर तक उस वेबसाइट को यूज करता हूं या कितनी देर तक उस वेबसाइट को ओपन किए रखता हूं, ये उसका बेसिकली Session Time होता है। जी बिल्कुल, Bounce Rate नेगेटिव इफेक्ट डालता है। अब मुझे बताएं, अच्छे SEO एक्सपर्ट के लिए Bounce Rate कम होना चाहिए या ज्यादा होना चाहिए? कम होना चाहिए। और Session Time कम होना चाहिए या ज्यादा होना चाहिए? ज्यादा होना चाहिए, बिल्कुल ठीक है। Should be low, bounce rate should be low, session time should be high. ये चीज समझ लग गई है? अगर मेरा Bounce Rate कम होगा, Session Time ज्यादा होगा, तो Google की नजर में मेरा Users Experience कैसा होगा? बेटर, ठीक है, बेटर Users Experience.
जी समझ लग गई यहाँ तक? अब अगर मुझे बताना है कि भाई मेरी वेबसाइट बहुत अच्छी है, मुझे रैंकिंग दो, तो बेसिकली Google क्या करता है, आपका Users Experience करता है ना, कैलकुलेट करता है। और अगर Users Experience अच्छा आ जाएगा तो Google क्या करेगा, मेरी वेबसाइट पर रैंकिंग देना शुरू हो जाएगा। सिंपल। समझ लग रही है ये बात? अब Users Experience को बेहतर कैसे करना है, उसके लिए मुझे Bounce Rate कम करना पड़ेगा। अब Bounce Rate कैसे कम होगा ये भी हम देखते हैं, ये सारी Technical SEO इसी के बारे में। मीनवाइल कोई क्वेश्चन है तो पूछें, अदरवाइज मैं शुरू करता हूँ आगे। अब अब बेसिकली हमें देखें एक हमारा टारगेट मिल गया कि हमारा टारगेट क्या है। हमारा टारगेट ये है कि भाई Bounce Rate कम करना है और Session Time ज्यादा करना है। टारगेट मिल गया ना, तो अब हम इस टारगेट को कैसे फुलफिल करेंगे यूजिंग Technical SEO, ये भी हम आज पढ़ते हैं इंशाल्लाह। मीनवाइल कोई क्वेश्चन है तो पूछ लें। अगर मुझे अपनी रिक्वायर्ड इन्फो एक ही पेज से मिल रही है तो मैं क्यों किसी और पेज को सर्च करूंगी? जी आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, अभी मैं गाइड करता हूं इसके बारे में, अभी आपको खुद आपके क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। चलें, अच्छा Bounce Rate में ना एक इंपॉर्टेंट चीज ये भी मैं बता दूं, Bounce Rate के अंदर जो है ना ये भी Session Time भी साथ वो लेता है कि ये कितने देर में बाउंस क्रिएट हुआ। अगर तो बाउंस क्रिएट हो रहा है दस सेकंड में, इसका मतलब ये है कि यूजर को आपकी वेबसाइट पसंद नहीं आई दस बीस सेकंड में। अब दस बीस सेकंड में क्या इंफॉर्मेशन आप लेंगे? लेकिन अगर Bounce Rate क्रिएट हो रहा है चार मिनट के बाद, पांच मिनट के बाद, इसका मतलब ये है कि यूजर को शायद आपकी रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन मिल गई है। ओके चलें जी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है जी, अब देखें मैं अब पैरामीटर्स को, फैक्टर्स को स्टडी करते हैं हम, एसईओ फैक्टर कौन कौन से हैं। इसमें सबसे पहले मैं एक चीज स्टडी करता हूँ, स्पीड।
Technical SEO factors, इसमें सबसे पहले एक फैक्टर ले लेते हैं Website Speed. अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि website speed should be high और लो? स्पीड ज्यादा होनी चाहिए, क्यों? बेसिकली अगर आपकी वेबसाइट बहुत स्लो है तो मोस्ट प्रोबेबली चांस है कि यूजर आएगा और आपकी वेबसाइट लोड होने में ज्यादा टाइम लगा देगी और यूजर आपकी वेबसाइट बंद करके कोई और वेबसाइट ओपन कर लेगा। अब अगर यूजर ने आया और आपकी वेबसाइट लोड नहीं हुई और यूजर ने बंद कर दिया तो बेसिकली क्या हो रहा है, Bounce Rate क्रिएट हो रहा है ना। अब Bounce Rate कम करने के लिए ये सारे फैक्टर्स हम अप्लाई करते हैं जो Technical SEO के हैं कि भाई स्पीड अच्छी होनी चाहिए, फौरन क्विकली वेबसाइट लोड होनी चाहिए। अगर वेबसाइट लोड नहीं होगी तो हो सकता है बंदा वेबसाइट ही बंद कर दे। अगर बंद कर दी वेबसाइट तो क्या होगा, तो भाई Bounce Rate क्रिएट होगा। और अगर पहले 10-20 सेकंड में वेबसाइट बंद हो रही है तो Google इसके ऊपर बड़ा नाराज होगा। Google कहेगा यार मैं बंदे आपको भेज रहा हूँ, रिकमेंड कर रहा हूँ और आपकी वेबसाइट सही नहीं चल रही और जिसकी वजह से लोग छोड़ छोड़ के वापस आ रहे हैं, तो Google को लगेगा कि मैं गलत वेबसाइट की तरफ बंदे भेज रहा हूँ। तो Google क्या कर देगा, आपकी वेबसाइट की रैंकिंग डाउन करना शुरू कर देगा। बड़े सिंपल सा फलसफा है ना भाई। देखो, अगर मैं कोई बंदा, कोई स्टूडेंट रिकमेंड करता हूँ किसी की तरफ और वो आगे से सही रिस्पॉन्स नहीं देता, एक दफा, दो दफा, तीन दफा, अगर यही काम मेरे 10 बच्चों के साथ हो जाए तो मैं 11वें बच्चे को रिकमेंड नहीं करूंगा। मैं कहूंगा यार ये फायदा नहीं है, ये रिस्पॉन्स नहीं देता प्रॉपरली, फायदा नहीं देता ये मेरे बच्चों को। लेकिन अगर मैं 10 बच्चों को रिकमेंड करूंगा और 9 उसमें से बेनिफिट ले गए, एक को नहीं भी मिला, मैं समझूंगा कि हो सकता है उस बच्चे की अपनी गलती हो कि एक ने बेनिफिट नहीं लिया, बाकी 9 को तो बेनिफिट मिल गया, तो मैं हो सकता है 11वां 12वें बच्चे को भी रेफर करता रहूं। सेम इसी तरह है, अगर मेरी वेबसाइट से मेरा यूजर बेनिफिट ले रहा है और इस चीज का Google को पता होता है, तो Google क्या करता है, मेरी वेबसाइट की रैंकिंग को मेंटेन रखेगा और ताकि लोग मेरी वेबसाइट की तरफ आते रहे, यानी कि रिकमेंड करता रहेगा। लेकिन अगर मेरी वेबसाइट से उन्हें बेनिफिट ना मिला, Users Experience खराब होना शुरू हो गया, पहले 10 सेकंड में ज़्यादातर लोग छोड़ के जा रहे हैं ड्यू टू Website Speed, तो Google को लगेगा कि यार मैं गलत वेबसाइट की तरफ रिकमेंड कर रहा हूँ, लोग लोग तो इसको बहुत जल्दी छोड़ के चले जाते हैं, क्विट कर जाते हैं, एग्जिट कर जाते हैं। तो बेसिकली फिर क्या होगा, वेबसाइट की रैंकिंग हमारी डाउन हो जाएगी, क्योंकि जो Google रिकमेंड कर रहा है यूजर को वो बेसिकली क्या है, वेबसाइट रैंकिंग है। फॉलो कर रहे हैं मेरी बात को? तो भाई वेबसाइट की speed should be very high, यानी कि बड़ी क्विकली ओपन होनी चाहिए। अब वेबसाइट की स्पीड कैसे हाई होगी और कैसे चेक होगी, ये एक टेक्निकल पैरामीटर है। हाँ जी, अभी हम देख लेते हैं। इसके लिए एक टूल यूज होता है Google का अपना, उसे कहते हैं Google स्पीड इनसाइट्स। ठीक है, ये उसका वेब डॉट डेव का लिंक है जो कि Google का अपना है। चलें जी, हम इसी वेबसाइट को ही चेक करते हैं, अपनी वेबसाइट को, कि हमारी वेबसाइट की स्पीड क्या है Google की नज़र में। कॉपी करते हैं, यहाँ पे पेस्ट करते हैं, सबमिट करते हैं। जी स्क्रीन शेयर है आप लोगों के साथ? तो सॉरी एक मिनट, मेरे ख्याल में मेरा कनेक्शन इंटरप्ट हुआ है, तो दोबारा रिकनेक्ट किया मैंने अभी इंटरनेट को, तो हम दोबारा इसे चेक करते हैं। चलें, ये सर्वर का मेरे ख्याल में कोई इशू है, अभी दोबारा इसको चेक कर लेते हैं। हम मीनवाइल कोई और वेबसाइट चेक कर लेते हैं। आ, कौन सी वेबसाइट चेक कर रहे हैं जी? Google पे जाते हैं, कोई भी वेबसाइट जो आप बताना चाहें मैं वो चेक कर लेता हूँ।
बाकी लोगों को आ रही है स्क्रीन शेयर हो रही है? ओके, चलें जी, एक का ये कि जी बेस्ट सेइंग चेक कर लें, सेइंग देख लेते हैं, ये कोई और देखते हैं जिसका। चलें जी, ये खानेवाल डिस्ट्रिक्ट बार की वेबसाइट है, ये चेक कर लेते हैं। सिंपल मैंने यहाँ पे उस वेबसाइट का लिंक देना है और हमने इसको चेक कर लेना है। अभी ये चेक कर रहा है, इसकी स्पीड कैलकुलेट हो रही है Google से, तो देखते हैं जी क्या आता है जी। ठीक है, मीनवाइल हम न्यू टैब में एक और वेबसाइट लगा देते हैं, सेल बाबा डॉट कॉम, और लगा देते हैं वेबसाइट टेस्टिंग के लिए। स्टार्ट। अच्छा, ये देखें जी, ये एक वेबसाइट है, हमने इसकी स्पीड चेक की है। अब इसके अकॉर्डिंगली मोबाइल पर इसकी 64% स्पीड है और डेस्कटॉप के ऊपर 70% है, जो कि Google की नज़र में अच्छी नहीं है। Google की नज़र में अच्छी कौन सी है? जो ग्रीन कलर की होती है, 90 प्लस। ठीक है, अब ये देखें, अब ये कह रहा है कि जिसका स्पीड इंडेक्स 12.3 सेकंड है, जबकि this should be less than 4 second. ठीक है, इसी तरह ये एल सी पी 3.7% सेकंड है, ये यानी कि काफी हाई है। This should be in green, green होना चाहिए सब कुछ। फिर इसमें ये काफी सारे प्रॉब्लम्स बता रहा है। ठीक है, ओके, तो इसका मतलब इसकी स्पीड अच्छी नहीं है Google की नज़र में। इसी तरह एक और वेबसाइट है सेल बाबा डॉट कॉम, इसकी स्पीड Google की नज़र में बेहतर है 94, ठीक है, मोबाइल पर, डेस्कटॉप पर 99, यानी कि 100 के करीब करीब है। तो अब ये देखें, ये जिस डेवलपर ने सेट की होगी डेफिनेटली उसने इसके ऊपर वर्किंग की हुई है स्पीड के ऊपर। इसमें भी अभी स्पीड इंडेक्स पैरामीटर थोड़ा सा डिस्टर्ब है, लेकिन फिर भी इसमें बाकी के और कोई प्रॉब्लम एज सच नहीं है। Google की नज़र में इसकी स्पीड अच्छी है। अब ये बेसिकली मैं आपको चेक करवाना चाह रहा था अपनी वेबसाइट, लेकिन ये सर्वर डाउन हुआ हुआ है।
चलें ये हम बाद में देख लेते हैं। तो यहाँ से ये हमें सिंपल पता चल जाता है कि भाई इसकी स्पीड अच्छी है या बुरी है। सिंपल, बड़ा सिंपल सा फार्मूला है। जाएं Google पे लिखें Google speed insight test. Google पे जाके आपने कुछ नहीं करना, सिर्फ ये लिखना Google speed insight test या Google speed insight लिखें। जैसे ही लिखेंगे पहले पेज, पहले नंबर पर ही एक वेबसाइट ओपन हो जाती है, page speed dot web dot dev. इसको आपने ओपन कर लेना है। इसको ओपन करके यहाँ पे आपने लिंक देना है सिंपल, ठीक है। जैसे आ, हमने सेल बाबा इसी तरह कोई और अगर वेबसाइट चेक करनी है जैसे इंजीनियर अब्बास डॉट कॉम, अब ये काफ़ी पहले की बेसिकली डिज़ाइन की हुई है, ठीक है। तो उसका ये स्पीड इनसाइट टेस्ट निकाल के ले आएगा। जैसे इसका इसने निकाला कि मोबाइल के ऊपर 94% स्पीड है ऑप्टिमाइज हुई और डेस्कटॉप के ऊपर 99% है। ये स्पीड हमेशा दो डिवाइसेस के लिए चेक करता है, मोबाइल के लिए और डेस्कटॉप वर्जन के लिए, ठीक है। ये हमारी अपनी वेबसाइट है, आप देख सकते हैं स्पीड कितनी अच्छी ऑप्टिमाइज हुई है। ये किसी की वेबसाइट है, देख सकते हैं मोबाइल पर 64% है, डेस्कटॉप पर 70% है, जो कि अच्छी नहीं है। अब ये देखें, ये मेरी ही एक वेबसाइट है लेकिन एक ओल्ड वर्जन है, तो आप देख सकते हैं 58% और 85%। इसी के अगेंस्ट जो हमारा न्यू वर्जन है वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, एक मिनट सिर्फ। सी बी डॉट, चलो जी, ये वेबसाइट भी ओपन हो रही है। अब इसको भी ज़रा मैं अब वैल्यूएट करके दिखाता हूँ। अब ये देखें, ये वेबसाइट डी जी एस जो है, जो हमारी कंपनी की वेबसाइट है, ये अच्छी खासी एक लेंथी वेबसाइट है। इसमें स्लाइडर भी लगे हुए हैं, इमेजेस भी लगे हुए हैं, टेक्स्ट भी लगा हुआ है, फिर बैकग्राउंड इमेजेस भी लगे हुए हैं, फिर इसमें काफ़ी सारे different portion, images, background, foreground, animations लगी हुई हैं, ठीक है, डिफरेंट तरह की जावास्क्रिप्ट लगे हुए हैं, ठीक है, और भी काफ़ी सारे ये पिक्चर्स, पोर्शंस लगे हुए हैं। फिर इसमें ये न्यूज़ वगैरह पोर्शन लगा हुआ है, फिर इसमें ये सोशल मीडिया का पूरा पोर्शन लगा हुआ है। और आप इसकी मोबाइल पर स्पीड देख लें क्या है जी, 99, समझ आ गई है। और डेस्कटॉप पे देखें 100 आउट ऑफ 100 है, क्योंकि ये मेरी अपनी कंपनी की वेबसाइट है, मैंने इसको प्रॉपरली optimize किया हुआ है, प्रॉपरली optimize, ठीक है। देख सकते हैं कि इसका सारे का सारा पोर्शन क्या है, ग्रीन है। मोबाइल में भी ये सारे का सारा ग्रीन है, ठीक है। This should be the speed actually. ये वेबसाइट का जो भी है ये प्रॉपर होना चाहिए, ठीक है। अगर ये प्रॉपर है तो समझ लें कि आपकी वेबसाइट Google की नज़र में बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है। अब ये जो optimize करना है ना स्पीड, ये आप खुद नहीं करते, ये नॉर्मली डेवलपर का काम होता है, ठीक है। दराज का तो मुझे लगता है कि बहुत ही बुरा हाल होगा, देखते हैं जी दराज डॉट पी के की भी स्पीड चेक करते हैं। अच्छा चलें जी, जी ये आपके डेवलपर का काम है। जब आपका कोई क्लाइंट आपको वेबसाइट देता है ना तो आप ऑडिट करते हैं। ऑडिट में जब ये चीज़ आप देखते हैं कि भाई इसकी तो स्पीड बहुत कम है, डाउन है, तो आप अपने बेसिकली जो भी प्रोजेक्ट का ऑनर होता है ना उसे कहते हैं कि भाई इसकी स्पीड ठीक नहीं है, अपने डेवलपमेंट टीम को कहें कि इसकी स्पीड optimize करके दें। अब ये देखें जैसे दराज डॉट पी के इसकी मोबाइल पर क्या स्पीड आ रही है, जस्ट ट्वेंटी नाइन रेड कलर में। Google की नज़र में इसकी स्पीड इतनी अच्छी नहीं है। और डेस्कटॉप की क्या है, सेवेंटी। यही वजह है कि ये ब्रांड्स जो हैं ये बहुत सारे कीवर्ड पर रैंक नहीं होते और इसके अगेंस्ट छोटी छोटी वेबसाइट्स आती हैं और वो ब्रांड को डाउन करके अपनी जगह बना लेती हैं। क्यों? क्योंकि ब्रांड्स जो हैं वो नॉर्मली इतना फोकस नहीं करते Technical SEO पर। अब चूंकि हमारा तो काम ही SEO से रिलेटेड है, मेरी अब एक्सपर्टीज SEO से रिलेटेड है और ये मेरी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट है D G S dot com, ठीक है, मेरी कंपनी की वेबसाइट है, तो मैं इसको तो एक प्रॉपरली optimize करूंगा ना। अब देखें आपके सामने ये अच्छी खासी बड़ी वेबसाइट है, अच्छी खासी तस्वीरें हैं, टेक्स्ट हैं, एनिमेशंस हैं, जावास्क्रिप्ट लगी हुई है, उसके बावजूद इसकी स्पीड मोबाइल के ऊपर नाइन्टी नाइन है और डेस्कटॉप के ऊपर हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड है, ठीक है। क्योंकि ये मेरा एक शो केस है ना। अब अगर मैं किसी को बताऊंगा कि भाई मैं वेबसाइट डेवलप करके देता हूँ, SEO फ्रेंडली करके देता हूँ, और वो और मेरी अपनी ही वेबसाइट की स्पीड डाउन हो या मेरी ही अपनी ही website technically SEO strong ना हो, तो मैं अपने क्लाइंट को कैसे कन्विंस कर पाऊंगा? उसके लिए ज़रूरी है कि पहले मैं अपनी वेबसाइट को परफेक्ट करूं। मेरी बात फॉलो कर रहे हैं ना? अब अगर मैं किसी क्लाइंट के साथ डील कर रहा हूँ किसी वेबसाइट डेवलपमेंट की या Technical SEO की, तो मैं उसे अपनी वेबसाइट का लिंक दूंगा एज एन एग्जाम्पल कि भाई आप मेरी वेबसाइट की जाके स्पीड चेक करें, आपको पता चल जाएगा। अगर मैं अपनी वेबसाइट की स्पीड हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड कर सकता हूँ तो भाई आपकी भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो लेकिन ये है टेक्निकल काम सारा।
As being an SEO expert मैं ये आपसे एक्सपेक्ट कभी नहीं करूंगा कि आप ये चीज़ें भी करें, लेकिन आपको ये पता ज़रूर होना चाहिए कि जो स्पीड इंडेक्स है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पैरामीटर है और Google की नज़र में इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है, ठीक है। और अगर आपकी वेबसाइट की स्पीड optimize नहीं हुई अच्छे से, तो आप अपने डेवलपर को कहेंगे कि भाई मुझे ये Google स्पीड इनसाइट के अकॉर्डिंगली वेबसाइट की स्पीड अच्छी करके दे। क्लियर होगी? अब अगर स्पीड अच्छी होगी तो वेबसाइट पे लोग स्टे करेंगे ना, लेकिन अगर स्पीड बुरी होगी, अच्छी नहीं होगी, स्लो होगी, तो क्या होगा? मोस्ट प्रॉब्ली चांस है कि लोग आपकी वेबसाइट पर आएँ और बगैर कोई पेज विजिट किए आपकी वेबसाइट को बंद कर दें। क्यों? क्योंकि आपकी वेबसाइट लोड होने में बहुत ज़्यादा टाइम ले रही है। समझ लग रही है बात? तो मुझे स्पीड अपनी वेबसाइट की अच्छी बनानी है। ओके, सबसे पहला इंपॉर्टेंट पैरामीटर स्पीड। दूसरा इंपॉर्टेंट पैरामीटर क्या है? नेविगेशन। भाई अब वेबसाइट की स्पीड ठीक है, बेहतर है, अब मैं वेबसाइट के अंदर इंटर हो गया हूँ, अब मुझे किसी चीज में जाना है, नेविगेट करना कितना आसान है, यानी कि अगर मुझे वेबसाइट में कोई चीज ढूंढनी है तो कितना आसान है। फॉर एग्जाम्पल आप SEO सर्विसेज लेना चाहते हैं इस वेबसाइट से, आप गए होम पेज पे चले गए, अब आप मुझे बताएं कहाँ पर क्लिक करेंगे SEO सर्विसेज चेक करने के लिए। सर अगर हम खुद किसी की वेबसाइट डेवलपर बने तो कैसे ठीक करेंगे? जी ये मैं आपको पढ़ाऊंगा, फिर आप थोड़ा सा वेट करें, जब मैं आपको वेबसाइट वाला पोर्शन पढ़ाऊंगा, वेबसाइट डेवलपमेंट वाला, फिर ये सारी टेक्निकल चीज़ें डेवलपमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ाऊंगा। इसमें कोडिंग इन्वॉल्व है थोड़ी सी, तो फिर वो मुझे कोडिंग वगैरह आपको गाइड करनी पड़ेगी, ठीक है। तो जब मैं वो वाला पोर्शन पढ़ाऊंगा तो ये वाली चीज़ें भी उसमें मैंने कवर कर दी। अब आप मुझे बताएं कि ये वेबसाइट मैंने ओपन कर ली, अब मुझे नेविगेट करना है इस वेबसाइट के अंदर, मुझे SEO की सर्विसेज चाहिए, तो बेसिकली मैं क्या करूंगा? क्या SEO की सर्विसेज ढूंढना मेरे लिए आसान है या मुश्किल है इस वेबसाइट के अंदर? सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि SEO की सर्विसेज ढूंढना कितना आसान है मुझे इस वेबसाइट के अंदर, अगर मुझे SEO की सर्विसेज चाहिए। भाई मेरे लिए बहुत आसान है, मुझे पता है क्योंकि ये सर्विसेज हैं और ये सर्विसेज का एक मैंने टैब बनाया हुआ है, जैसे ही मैं कर्सर लेके जाता हूँ तमाम सर्विसेज ड्रॉप डाउन आ जाती हैं और ये देखें ये लिखा हुआ है SEO सर्विसेज, यानी कि सिंगल क्लिक के ऊपर SEO की सर्विस अवेलेबल है। अब अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो ये SEO वाली सर्विसेज वाला पेज ओपन हो जाता है, ठीक है। ये मेरा एक पेज बना हुआ है जो कि प्योरली है ही SEO की सर्विसेज से रिलेटेड।
ठीक है, अब ये कितना आसान है, ये कितना मुश्किल है नेविगेट करना। Google ये चीज भी मेजर करता है कि अगर एक यूजर किसी पर्टिकुलर पेज पे पर्टिकुलर डेस्टिनेशन पर जाना चाहता है तो उसे कितने क्लिक करने पड़ते हैं या कितना ज्यादा टाइम इन्वेस्ट करना पड़ता है वो चीज ढूंढने में। फिर नेविगेशन के साथ साथ हम ये देखते हैं कि भाई इसका ब्रेड क्रम्ब बना हुआ है या नहीं। ब्रेड क्रम्ब इसको कहते हैं, ये ब्रेड क्रम्ब यानी कि पाथ उसका प्रॉपर बन रहा है या नहीं। कि अगर मैं डायरेक्ट लैंड हुआ एक पेज के ऊपर तो मुझे ये पता चले कि यार ये पेज की लोकेशन क्या है, कैसे कैसे मैं इस पेज तक पहुंच सकता हूँ कि जी होम पेज, होम पेज के अंदर सर्विसेज में जाएं, सर्विसेज के अंदर ये वाली सर्विस पड़ी हुई है एसईओ सर्विसेज। समझ लग रही है? किसी भी चीज को नेविगेट करना या ढूंढना या उस एंड पॉइंट तक या उसके डेस्टिनेशन पॉइंट तक पहुंचने में कितनी मेहनत करनी पड़ती है, कितना आसान है या कितना मुश्किल है, ये बेसिकली नेविगेशन होती है। अगर ज्यादा इजीली मैं पहुंच पा रहा हूं किसी भी पेज पर होम पेज से, तो इसका मतलब मेरी वेबसाइट की नेविगेशन बहुत आसान है और इससे Users Experience बेहतर होगा। अगर मेरी वेबसाइट की नेविगेशन बुरी है, इस अपनी वेबसाइट के अंदर मैं कोई भी चीज ढूंढने में बहुत ज्यादा टाइम लगाना पड़ता है मेरे यूजर को, या उन्हें वो पता ही नहीं चल रहा, मेन्यू इस तरह से बने हुए हैं कि भाई कौन सी चीज कहाँ पे पड़ी है, जंबल अप हुई है कि बस बिखरी पड़ी है, तो वो बहुत मुश्किल हो जाएगी। इसकी एग्जाम्पल इसी तरह है, आपका अपना एक रूम है, आप एक कमरे में रहते हैं, आपका अपना एक रूम है। अगर आप अपने रूम को हर चीज एक वेल सेटल्ड करके रखेंगे, हर चीज जहां उसकी जगह है वहीं पर रखेंगे, और जब आपको कोई चीज चाहिए होगी तो आपके लिए वो चीज ढूंढना बहुत आसान हो जाएगा ना। आपको पता है कि आप हमेशा अपनी बुक्स कहाँ पे रखते हो, लैपटॉप कहाँ पे रखते हो, कौन सी बुक कहाँ पे पड़ी है, आपकी अगर कोई पॉइंटर चाहिए, बॉल पॉइंट चाहिए तो वो कहाँ पर पड़ा होगा, तो आपके लिए बड़ा इजी हो जाएगा, टाइम वेस्ट किए बगैर आप इजीली वो चीज़ अप्रोच कर लेंगे। लेकिन अगर आपने सारी चीज़ें बिखेर रखी हैं कि जा, जब आपका दिल आया, जहाँ पे दिल आया, अपने रूम में जाके अपनी चीज़ें फेंक देनी है, और जब किसी चीज़ की आपको ज़रूरत पड़ गई तो फिर क्या करना पड़ेगा, तो क्या वो चीज़ आपको फ़ौरन मिल जाएगी? वो फ़ौरन तो नहीं मिलेगी। फिर तो आप अपने पूरे रूम में ढूंढेंगे, भाई वो कहाँ फेंकी, मैंने पेंसिल रखी थी जी, कहाँ गई जी। मेरी बात समझ लग रही हो? बेसिकली किसी भी चीज को, किसी भी पेज को, किसी भी कंटेंट को ढूंढना वेबसाइट के अंदर कितना आसान है, कितना इजीली नेविगेट कर सकते हैं, ये सिंपल नेविगेशन होता है। इसके लिए एक तो हम ब्रेड क्रम्ब यूज करते हैं, यानी कि पाथ जहाँ पे है। दूसरा एक मेन्यू इस तरह का हो कि इजीली प्रिडिक्टेबल हो। तीसरा ये कि इसमें सर्च सिस्टम भी हो। जैसे फॉर एग्जांपल अर्निंग गाइड में मैं जाता हूँ, अब अर्निंग गाइड में तो आर्टिकल पड़े हैं और बहुत सारे आर्टिकल पड़े हुए हैं। अब अगर अभी तो इसमें कोई थोड़े से आर्टिकल हैं, लेकिन अगर मैं एक हज़ार आर्टिकल पब्लिश कर दूं तो मेरे लिए तो फिर एक एक आर्टिकल जाके देखना, एक एक पेज देखना नियरली इम्पॉसिबल हो जाएगा ना, बहुत ज्यादा टाइम लगेगा। तो फिर मैं ये सर्च सिस्टम यूज करता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे इंटरनेट से रिलेटेड एक आर्टिकल चाहिए, मैं इंटरनेट लिखकर सर्च करता हूँ तो ये देखें ये एडवांटेज डिसएडवांटेज ऑफ इंटरनेट था रिलेटेड टू द इंटरनेट, ये मेरे सामने आ गया। मैं इसको ओपन करके क्लिक करके ओपन कर दूंगा। अब देखें इसका भी इसने मुझे पाथ बता दिया कि अभी पहले होम पेज, फिर अर्निंग गाइड, ये देखें अर्निंग गाइड में ना उसके अंदर ये आर्टिकल पड़ा हुआ है। तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं ब्रेड क्रम्ब। और इस पूरे प्रोसेस को कहते हैं नेविगेशन, कि ये नेविगेट करना कितना आसान या कितना मुश्किल है। बेसिकली इस चीज को मेजर करके भी Google User Experience कैलकुलेट करता है। समझ लग गई है जी ये चीज? सो यहाँ तक कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। अच्छा जी, what about GT metric speed? अच्छा देखें, स्पीड एक पैरामीटर है जो हमें चेक करनी है। अब स्पीड को चेक करने के लिए बहुत सारे डिफरेंट टूल्स हैं। दो तरह के टूल होते हैं, डे वन मैंने आपको बताया था। एक वो टूल जो Google ओन्ड है, यानी कि वो टूल जो Google ने खुद बनाए हुए हैं, ठीक है, आपकी अपनी आसानी के लिए, हम उन पे ज्यादा रिलाई करते हैं। दूसरी तरह के टूल कौन से होते हैं, जो थर्ड पार्टी टूल्स होते हैं, वो Google का ही डाटा यूज करते हैं, डाटा एट द एंड वो भी Google से ही लेते हैं, Google से का डाटा लेके और उसको अपने तरीके से थोड़ा मजीद बेहतर करके प्रेजेंट कर रहे हैं, दैट्स इट। वो थर्ड पार्टी टूल है। अब ये जो जीटी मैट्रिक्स स्पीड है, ये थर्ड पार्टी टूल है स्पीड कैलकुलेट करने का, और ये डाटा कहाँ से लेता है, ये भी बेसिकली Google से ही डाटा लेता है। चलें जी, मैं वो भी आपको करके दिखा देता हूँ। हमने चूंकि डीजी एप्स की स्पीड देखी थी वहां पर, उसी को ही हम यहाँ पे देख लेते हैं कि जी थर्ड पार्टी में ये कैसा नजर आता है। ठीक है, अब हम जीटी मैट्रिक्स के थ्रू, ये भी एक टूल है बेसिकली स्पीड चेक करने का कि आपकी वेबसाइट की स्पीड कैसी है। अब ये उसकी स्पीड चेक कर रहा है अभी। मीनवाइल अगर कोई क्वेश्चन है तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं आप।
ये लें। अब इसके अकॉर्डिंगली इसकी स्पीड थोड़ी सी डाउन है। अच्छा, इसमें ना एक चीज थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है इस वाले टूल में, ये जो डाटा लेता है ना, ये लेता है लाइट हाउस से। अब ये कंसेप्ट थोड़ा सा समझना इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि Google Light House क्या चीज है। ठीक है, Google Light House एक टूल है जिसके डिफरेंट सब टूल्स हैं, जिनमें से एक उसका सब टूल स्पीड क्या है। अब जैसे अगर इसका मैं लाइट हाउस अगर देखता हूँ ना, एक मिनट मैं आपको ये दिखाता हूँ। मैं इसमें इंस्पेक्ट में जाता हूँ, उसके बाद ये लाइट हाउस पड़ा हुआ है। अच्छा, ये स्क्रीन नजर आ रही है, ये जो मैंने ओपन की हुई है लाइट हाउस वाली, नहीं आ रही नजर? एक मिनट, एक मिनट, अब आ रही है। देखें सिंपल मैंने क्या किया, राइट क्लिक की, राइट क्लिक करके नीचे एक ऑप्शन होती है इंस्पेक्ट एलिमेंट, मैंने इंस्पेक्ट किया, इंस्पेक्ट किया तो ये स्क्रीन मेरे सामने खुल गई। इसके अंदर ये एक ऑप्शन होती है लाइट हाउस की, मैं लाइट हाउस में जाता हूँ, ये देखें ये वो पैरामीटर हैं जो Google मेजर करता है लाइट हाउस में, performance, progress, best practice, accessibility and SEO। ठीक है, ये मोबाइल के लिए भी करता है, डेस्कटॉप के लिए भी करता है। ठीक है, अगर मैं डेस्कटॉप के लिए करना चाहूँ तो यहाँ पे मैं एक जनरेट रिपोर्ट पर क्लिक करूंगा तो ये एक पूरी रिपोर्ट जनरेट करके दे देगा, जिसमें ये सारे के सारी चीजें वो एनालाइज करता है कि मेरी वेबसाइट की परफॉर्मेंस कैसी है, मेरे वेबसाइट की प्रोग्रेसिव वेब ऐप कैसी है, मेरी वेबसाइट की प्रैक्टिस कैसी है, एक्सेसिबिलिटी कैसी है, SEO कैसी है, ये सारी चीजें। लेकिन अभी ये इतना ज्यादा मैच्योर नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि ये चीजें जो है ना, ये आपकी लोकल इंटरनेट के स्पीड के ऊपर डिपेंडेंट है। ठीक है, तो इसके अगेंस्ट जो Google का अपना अलग टूल है ना वेब स्पीड का, जो भी हमने थोड़ी देर पहले यूज किया Google स्पीड इनसाइट, वो इससे ज्यादा बेहतर रिजल्ट देता है, एक्यूरेट रिजल्ट देता है। ठीक है, इसलिए मैं अभी लाइट हाउस की तरफ लेकर नहीं जाना चाह रहा था आपको, लेकिन आपने वो जीटी मैट्रिक्स वाला क्वेश्चन पूछा। अब जीटी मैट्रिक्स जो डाटा लेता है वो डायरेक्ट टूल की बजाय वो लेता है Google Light House से। अब अगर मेरी वेबसाइट, मेरे इंटरनेट की स्पीड अच्छी है तो जीटी मैट्रिक्स का रिजल्ट बेहतर हो जाएगा ऑटोमेटिकली।
समझ लगी ये बात? तो उससे मुझे कभी भी ये एग्जैक्टली नहीं पता चलेगा, वो फिर अगेन डिपेंडेंट हो जाएगी लोगों के ऊपर कि जी अगर किसी यूजर का इंटरनेट अच्छा है तो उसे अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा, इंटरनेट बुरा है तो बुरा रिस्पॉन्स मिलेगा। मुझे एक एग्जैक्टली आइडिया नहीं होगा एक एवरेज का, ठीक है, कि नॉर्मली ज्यादातर लोगों के लिए वो अच्छा है या बुरा है। लेकिन वो अगर मैं डायरेक्ट चेक करूंगा, जैसे अभी हमने थोड़ी देर पहले चेक किया था वेब डेव से, तो वो ज्यादा बेहतर है। चलें ये रिपोर्ट जनरेट हो जाए, ये भी मैं आप लोगों को एक दिखा देता हूँ। ये भी बस एक आधा मिनट और लगेगा, अभी रिपोर्ट जनरेट हो जाएगी तो इसका भी मैं आपको आइडिया दे देता हूँ। चलें, मीनवाइल कोई क्वेश्चन है तो वो पूछ लें। सर मेरी मैंने साइट चेक करवानी थी, आपने कहा था क्लास में चेक करवाना। अच्छा चलें, अब मैं एक लेक्चर लूँगा ऑडिट का, तो फिर उसमें मुझे चेक करवाइएगा। अच्छा अब ये देखें, ये अगर मैं SEO का पैरामीटर्स में देखता हूँ तो वो हंड्रेड परसेंट परफेक्ट है, ठीक है, इसकी नज़र में, ओके। लेकिन अब मैं अगर देखता हूँ बेस्ट प्रैक्टिसेस तो ये भी बेहतर है। अब इसमें इमेजेस का वो कह रहा है जी लो रेजोल्यूशन है, वो, वो मैंने स्पीड के लिए, अब ये कंप्रोमाइज है, अगर मैं रेजोल्यूशन बढ़ाता हूँ तो ऐसे वाली वो गिर जाएगी। फिर एक्सेसिबिलिटी भी बेहतर है। ये जो परफॉर्मेंस है इसके ऊपर हमने वर्किंग, अब ये देखें, अब यही वेबसाइट है, यही वेबसाइट है D G S dot com. जब मैं Google स्पीड इनसाइट में चेक करता हूँ, देखें अब ये चीज एक इम्पोर्टेंट है समझने वाली, जो मैं आपको गाइड करना चाहता हूँ। देखें यही वेबसाइट मैं D G S dot com यहाँ से चेक कर रहा हूँ ना, और डेस्कटॉप के लिए हमने निकाली है रिपोर्ट जनरेट की थी ना। अब हम इसको देखते हैं कि यहाँ पे हमें डेस्कटॉप की ये क्या रिपोर्ट दे रहा है Google, and this tool is powered by Google. देखें क्या दे रहा है वो हंड्रेड बाय हंड्रेड। ये देखें ये मुझे क्या डाटा दे रहा है, एफसीपी मेरा पॉइंट फोर सेकेंड है, टाइम टू इंटरेक्ट भी पॉइंट फोर सेकेंड है, ब्लॉकिंग टाइम जीरो मिली सेकेंड है, स्पीड इंडेक्स मेरा वन पॉइंट वन सेकेंड है, एलसीपी मेरा पॉइंट फोर सेकेंड है, सी एल एस जो है वो पॉइंट जीरो जीरो वन है। अब इसी वेबसाइट का डाटा जब मैं जाता हूं यहाँ पर, ये देखें नजर आ रहे हैं दोनों स्क्रीनें पैरेलल। अब ये एफसीपी क्या दे रहा है, पंद्रह इशारिया सात सेकेंड, और ये दे रहा है पॉइंट फोर सेकेंड। मेरी बात समझ लग रही है आपको? You getting my point जो मैं समझाना चाह रहा हूँ? बेसिकली हुआ क्या है कि, कि मेरी स्पीड जो है ना ब्राउजर के इस वक्त बहुत स्लो है। अब इसने मेरी ब्राउजर के ऊपर डिपेंडेंट स्पीड की वजह से मेरा एफसीपी देख लें पंद्रह इशारिया सात सेकंड पे ले गया, जबकि उसी वेबसाइट के एफसीपी जब मैं स्पीड इनसाइट टेस्ट में करता हूं तो वो पॉइंट फोर सेकंड है, even less than half second. समझ लग गई? इसलिए मैं अभी Google स्पीड जो लाइट हाउस है ना उसकी तरफ नहीं लेके जा रहा, ठीक है। आई इसे मैं बंद कर देता हूँ। अब ये जो है ना ये बेसिकली डाटा कहाँ से, अब ये देखें ये हमें बता रहा है कि भाई ये कहाँ से लेके आ रहा है, ये कह रहा है जी ये इसने मेरा ब्राउजर यूज किया और लाइट हाउस 9.3.1 वहां से डाटा निकाला और मेरी टेस्ट सर्वर लोकेशन इसने कौन सी रखी है, कनाडा, ठीक है। इसकी वजह से यहाँ से कुछ प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, लेकिन ये भी एक बेहतर टूल है वेबसाइट को एनालाइज करने का, ठीक है। इससे हमें काफी हेल्प मिलती है। ये मैं आपको बताऊंगा जब मैं सीडीएन वाला चीजें पढ़ाऊंगा और कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, तो फिर मैं इसका यूज करूंगा जीटी मैट्रिक्स का और आपको बताऊंगा कि जीटी मैट्रिक्स को कैसे इंप्रूव किया जा सकता है अलग से। जीटी मैट्रिक्स में एक जो मजे की चीज मुझे लगती है ना, दैट इज वाटरफॉल डायग्राम है, ठीक है। ये बेसिकली डेवलपर के लिए बहुत यूजफुल होती है, बहुत यूजफुल है ये वाटरफॉल डायग्राम। ये हमारी लाइफ थोड़ी सी इजी कर देता है, ठीक है। इसका हम अक्सर यूज करते हैं डेवलपमेंट के अंदर, लेकिन अभी मैं इसकी तरफ इन डिटेल नहीं लेके जा रहा, अदरवाइज आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे। ये हम बाद में स्टडी करेंगे जी इन डिटेल, ठीक है। फिलहाल फिलहाल इतना ही। अब यहाँ तक अगर कोई इश्यू है तो मुझे बताएं, कोई भी क्वेश्चन। ये चीज समझ लग गई, वेबसाइट की स्पीड और नेविगेशन, इन दोनों में अगर कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ लें, अदरवाइज हम आगे मूव करते हैं। अच्छा जी, क्वेश्चन है, what about optimizing speed using plugin like WordPress Rocket? जी बिल्कुल, आप प्लगइन यूज करके इसको कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। ये डिपेंड करता है ना, बेसिकली मेरी वेबसाइट वर्डप्रेस में होती नहीं है। अब मेरी जितनी भी वेबसाइट है वो सारे के सारे लारावेल के अंदर बनी हुई हैं, तो मेरे पास तो ऐसी कोई ऑप्शन नहीं है कि मैं कोई प्लगइन इस्तेमाल करूं और इसको optimize कर दूं। लेकिन यस, वर्डप्रेस के अंदर ये ऑप्शन अवेलेबल है कि हम प्लगइन इस्तेमाल करके, कुछ पेड प्लगइन होते हैं जो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, इवन डब्ल्यू पी रॉकेट का जो पेड वर्जन है वो बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, वो हम इंस्टॉल करके और अपनी वेबसाइट की स्पीड को बेहतर बना सकते हैं।
ठीक हो गया जी यहाँ तक। यहाँ तक कोई इशू, कोई क्वेश्चन, कोई प्रॉब्लम है तो पूछ सकते हैं। ये चीजें मुश्किल तो नहीं लग रही हैं आपको? ओके, अच्छा, इसके बाद एक इम्पोर्टेंट जो चीज होती है ना, वो होती है हमारे पास Robots.txt File. ठीक है, ये एक ऐसी फाइल होती है जो वेबसाइट का ये समझ लें इंस्ट्रक्शन सेट होता है, इंस्ट्रक्शन मैनुअल होता है फॉर द सर्च इंजन। भाई आप फेसबुक यूज करते हैं ना, फेसबुक ने भी अपना एक इंस्ट्रक्शन सेट लिखा हुआ है Facebook dot com slash robots dot T X T. ये देखिए नजर आ गया। ये फेसबुक ने भी अपना एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल लिखा हुआ है फॉर द सर्च इंजन के अगर कोई सर्च इंजन, कोई क्रालर फेसबुक पर आएगा तो वो क्या काम कर सकता है और क्या नहीं कर सकता, कैसे बिहेव करना है, वो पूरा एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल लिखते हैं आप। ठीक है, इसको हम कहते हैं Robots.txt, यानी कि रोबोट के लिए हम इंस्ट्रक्शन लिख रहे हैं। समझ लग रही है? चलें, ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा इतना लेंथ पढ़ाना, मैं इसीलिए ना पहले आपको छोटा सा एक Robots File ओपन करके दिखा देता हूँ। यस, क्लियर होगी ये चीज। अच्छा, देखिए ना, इसके लिए एक लेक्चर ऑलरेडी फेसबुक पर मैंने दिया हुआ है। Let me open that for you. अच्छा, इस पे देखिए, इसमें हम ढूंढते हैं और अच्छा, अब ये बड़ा मजे का फीचर है, ये चीजें अब आपको यूज करनी आनी चाहिए। देखिए, अब मैंने ये लेक्चर दिया था 2021 में, अब अगर मैं इस ग्रुप में ढूंढता तो मैं तो पागल हो जाता ढूंढ ढूंढ के, पता नहीं वो कितना नीचे पहुंच चुका होगा। इसमें एक सर्च की ऑप्शन होती है, ये देखें जो मैं बात कर रहा हूँ ना, नेविगेट करना कितना आसान है यूजर के लिए, यानी कि ढूंढना कितना आसान है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। फेसबुक ने भी इसके ऊपर काम किया और इसलिए उसने एक सर्च की ऑप्शन दी। अब मुझे इतना पता है कि मैं रोबोट से रिलेटेड ढूंढ रहा हूँ ना कोई चीज, मैं सिर्फ Robots लिखूंगा, सर्च कर लूंगा। देखें ये उसने मुझे निकाल के दे दिया, भाई ये रोबोट से रिलेटेड एक लेक्चर ऑलरेडी डिटेल्ड लेक्चर पड़ा हुआ है, ठीक है, जिसके दो पोर्शन है, this is part two, this is part one. और ये सिर्फ और सिर्फ ये तकरीबन एक डेढ़ घंटे का लेक्चर सिर्फ इस चीज पर है कि रोबोट फाइल क्या है, कैसे करती है, कैसे कोड होती है। ये लेक्चर आप जरूर सुनेगा। ये लेक्चर नंबर थ्री था, ये पिछले साल की सीरीज का है, 2021 के लेक्चर का लेक्चर नंबर थ्री है, ठीक है। तो ये आपके कंसेप्ट हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएंगे Robots के पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन इसके एक मैंने नोट्स भी लिखे होते हैं, यस, ये मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि भाई बेसिकली रोबोट फाइल क्या है, ठीक है, यहीं से हम देख लेते हैं, आपके लिए भी समझना आसान हो जाएगा। ये लेक्चर नोट्स भी यहाँ पे पड़े हुए हैं। Search crawler visits your robot file to see the instruction. अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, जब एक क्रॉलर आपकी वेबसाइट पर आता है ना, वो करता क्या है? क्रॉलर सबसे पहला जो काम करेगा ना, वो आकर आपकी रोबोट फाइल को ढूंढेगा, रोबोट फाइल को स्टडी करेगा। सबसे पहला काम रोबोट फाइल के पास जाएगा, इंस्ट्रक्शंस देखेगा, फिर उस इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंगली आगे बिहेव करेगा, ठीक है। अब ये रोबोट फाइल क्या है? Robot dot text is a special text format that is not HTML. ये एचटीएमएल नहीं है या कोई दूसरे टाइप का वो टेक्स्ट नहीं है। It gives the web master more flexibility, यानी कि Google को ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी देता है या किसी भी सर्च इंजन को, to index an area of your website in search engine, ठीक है। अब इसमें देखें Google क्रॉलर कैसे काम करता है, याद है ना ये हमने पढ़ा था क्रॉल, इंडेक्स और सर्फ, ठीक है। अब इसी तरह जब क्रॉल सबसे पहला स्टेप है ना, तो वेबसाइट क्रॉल करने से पहले उसने इंस्ट्रक्शन लेनी है। वो इंस्ट्रक्शन कहां से लेगा? Robots File से, ठीक है। अब इस रोबोट फाइल का रोल क्या है, ठीक है, ये करती क्या क्या है, इसका पर्पज क्या है। इसके भाई बहुत सारे डिफरेंट पर्पसेज हैं, लेकिन ये चार पर्पस सबसे ज्यादा कॉमन है कि अगर आपने अपनी वेबसाइट में कोई पर्टिकुलर चीज Google को अलाउ करनी है रीड करना या डिसअलाउ करना है, तो वो रोबोट के फाइल के थ्रू करेंगे। अब आप मुझे ये बताएं कि अगर आप कोई पोस्ट अपने पेज पे या ग्रुप पे या अपनी वॉल पे कोई इमेज पोस्ट करते हैं फेसबुक में, तो क्या वो Google पे नजर आती है?
अगर कोई पोस्ट आप अपनी फेसबुक की वॉल पर करते हैं तो क्या वो आपकी पोस्ट Google में इंडेक्स हो जाती है, या वो इमेज, अगर आप अपनी कोई भी इमेज अपनी वॉल के ऊपर पोस्ट करें फेसबुक प्रोफाइल में, तो क्या वो Google में नजर आती है या नहीं आती? What is your opinion? जल्दी से आंसर करें। जी नहीं आती, okay, no no no, okay, ठीक है जी, बिल्कुल सही बता रहे हैं आप कि वो Google में शो नहीं होती। क्यों नहीं शो होती? ड्यू टू दिस। देखें, सबसे पहले तो हम ढूंढते हैं यूजर एजेंट Google बोट, ये भी मैं बाद में बताता हूँ। ये एप्पल के लिए ये सारा इंस्ट्रक्शन, ये बेडू सर्च इंजन के लिए इंस्ट्रक्शंस लिखी हैं, ये बिंग सर्च इंजन के लिए इंस्ट्रक्शन है, ये डिस्कॉर्ड के लिए इंस्ट्रक्शन है, ये फेसबुक का अपना उसके लिए इंस्ट्रक्शन, ये Google बोट। अब देखें ये वो इंस्ट्रक्शन है जो Google के लिए लिखे हैं। ये देखें वो क्या कहता है, डिसअलाउ एल्बम। आपके जितने एल्बम हैं वो कहता है डिसअलाउ है Google के लिए, कि बेसिकली Google का बोट आके आपके फेसबुक में जो एल्बम बनाते हैं वो रीड ही नहीं कर सकता। अब खुद बताएं, ये चीज तो आपने बड़ी इजीली समझ लिया ना कि अगर Google किसी चीज को रीड ही नहीं कर रहा तो क्या उसे इंडेक्स कर सकता है? अब क्राल ही नहीं किया ना, जब क्राल ही नहीं किया, रीड ही नहीं किया, तो इंडेक्स भी नहीं कर सकता। और अगर इंडेक्स नहीं कर सकता तो क्या वो Google में सर्व कर सकता है उसे? जब उसने इंडेक्स ही नहीं की तो सर्व भी नहीं कर सकता। अब वो क्राल क्यों नहीं की? क्योंकि भाई फेसबुक ने Google के क्रालर को इंस्ट्रक्शन दे दी कि बराए मेहरबानी आपने मेरे ये ये वाले पेजेस विजिट नहीं करने। अब देखें इसमें एल्बम वाला भी उसने रिजेक्ट किया हुआ है और फोटो वाला भी, फोटो फोटोज डॉट पी एच पी। अब आपकी जितनी फोटो होती है वो फोटो वाले पेज में जा रही होती है ना, तो Google ने, सॉरी फेसबुक ने वो भी डिसअलाउ किया हो Google के लिए। ये देखें डिसअलाउ कि भाई आपके लिए ये अलाउड नहीं है। और यही वजह है कि ये वाले पर्टिकुलर चीजें Google में इंडेक्स नहीं होती। मेरी बात थोड़ी सी फॉलो करना शुरू हो गए कि बेसिकली अब रोबोट का पर्पस क्या है, रोबोट डॉट टेक्स्ट का, ठीक है, अलाउ डिसअलाउ क्रालिंग, कि मैं क्रालिंग को कुछ पोर्शन को अलाउ करना चाहता हूँ, कुछ को डिसअलाउ करना चाहता हूँ, तो वो मैं रोबोट फाइल के अंदर इंस्ट्रक्शन लिख दूंगा कि भाई ये वाला पोर्शन पढ़ लो, ये वाला पोर्शन ना पढ़ो, और जो पढ़ लोगे वो इंडेक्स कर लेना, और जो मैं कह रहा हूँ नहीं पढ़ना, जब वो पढ़ेगा ही नहीं तो इंडेक्स कर ही नहीं सकता। समझ लग रही है? इसके और भी काफी सारे रोल्स हैं, जैसे कि डुप्लीकेट कंटेंट को हैंडल करना।
ठीक है, ये वही बात है, याद करें जब मैंने एक असाइनमेंट दी थी और ये मैंने खोल के आपको दिखाया था कि पेजिनेशन वाले पेजेस को अगर डिसअलाउ करना है तो कैसे करना है। यू रिमेम्बर, मैंने इसके ऊपर एक असाइनमेंट भी दी थी आप लोगों को, जब मैंने ये कहा था कि हम यूआरएल स्ट्रक्चर स्टैटिक प्रेफर करते हैं, लेकिन दो ऐसे पेज हैं मेरी वेबसाइट में जो डायनेमिक है और मैं डायनेमिक ही प्रेफर करता हूँ। एक पेजिनेशन वाला और दूसरा कौन सा था, सर्च पेज। ठीक है, क्योंकि मैंने ये बताया था कि उसमें डुप्लीकेट कंटेंट होता है, वो डुप्लीकेट कंटेंट मैं बड़े इजीली Robots File से हैंडल कर सकता हूँ, क्योंकि मैं उसे डिसअलाउ कर सकता हूँ डुप्लीकेट कंटेंट को। अगर डुप्लीकेट कंटेंट है मैं डिसअलाउ कर देता हूँ और Google उसको नहीं पढ़ सकेगा तो Google के लिए तो डुप्लीकेट नहीं रहेगा ना। फिर Google के लिए डुप्लीकेट तो तब होगा जब वो पढ़ेगा, जब वो पढ़ ही नहीं सकता तो वो डुप्लीकेट, क्योंकि मैं ये चाह रहा हूँ कि वो इंडेक्स ही ना करे, इंडेक्स होगा तो डुप्लीकेट कंटेंट बनेगा ना। तो ये डुप्लीकेट कंटेंट को भी हैंडल करने के लिए Robots File यूज होती है। फिर अगर मैं किसी पर्टिकुलर सर्च इंजन का बिहेवियर कंट्रोल करना चाहता हूँ क्रॉलिंग का, तो वो भी कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं एक सर्च इंजन वैसे ही डिसअलाउ करना चाहता हूँ, मैं कहता हूँ यार बेडू जो है ना ये आकर मेरी वेबसाइट पढ़े ही ना, इंडेक्स ही ना हो बेडू में, वो भी मैं इसमें Robots File में कंट्रोल कर सकता हूँ। ठीक है, फिर चौथा इंपॉर्टेंट कि मैं इसमें साइट मैप की इंफॉर्मेशन दे सकता हूँ। अभी साइट मैप मैं आपको नहीं पढ़ाया, इससे नेक्स्ट मैं साइट मैप पढ़ाऊंगा। जब साइट मैप पढ़ाऊंगा तो ये चीजें आपको मजीद क्लियर हो जाएंगी। अब ये समझ लग गया कि बेसिकली Robots File का पर्पस क्या है, रोल क्या है, ठीक है, इसका यूज क्या है। यहां तक कोई इश्यू तो नहीं है। अच्छा, अब इसके कुछ पैरामीटर्स हैं, कुछ कीवर्ड्स हैं, ये समझ लें, कुछ पॉइंट्स हैं, अब वो समझ लें। अगर हैश लिखा हो, हैश, इसका क्या मतलब है कि ये कमेंट है। ठीक है, कमेंट का मतलब ये होता है कि यूजर ने अपनी आसानी के लिए अपने बारे में नोट्स लिखे हुए हैं, इसका इंस्ट्रक्शन से कोई ताल्लुक नहीं है। ठीक है, जैसे ये देखें मैंने यहाँ पे कोई नोट्स नहीं लिखा हुआ है, यहाँ पे देखें फेसबुक ने नोट्स लिखे होंगे अपने लिए कोई भी, ये देखें कि collection of data Facebook through automated means is prohibited unless, ठीक है, उसने अपने लिए लिख रखा है। अगर मैं हैश डाल के कुछ भी लिखना चाहूँ लिख सकता हूँ, ठीक है, वो नोट्स के तौर पे। अब एक इंपॉर्टेंट वर्ड जिससे शुरू होता है यूजर एजेंट, देखें यहां भी यूजर एजेंट है, यही है ना, यहां भी यहाँ भी सॉरी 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 इसको इधर करता हूँ, यहाँ भी ये यूजर एजेंट है, ठीक है। अब यूजर एजेंट का क्या मतलब है भाई? यूजर एजेंट का मतलब यह है कि मैं किस सर्च इंजन क्रॉलर की बात कर रहा हूँ। Either I am talking about the Google search engine, या मैं बिंग के सर्च इंजन की बात कर रहा हूँ, या एओएल के, या याहू के सर्च इंजन की, या एप्पल के सर्च इंजन की। मैं किस सर्च इंजन की बात कर रहा हूं, ये कौन डिफाइन करता है? यूजर एजेंट। क्लियर होगी बात? अच्छा, अब देखें यहां पर फेसबुक ने क्या लिखा, यूजर एजेंट एप्पल बोट, यानी कि वो कहता है मैं एप्पल के लिए ये सर्च कमांड लिख रहा हूं, एप्पल के लिए ये मैं इंस्ट्रक्शन सेट लिख रहा हूं, एप्पल के सर्च इंजन के लिए सिर्फ। फिर वो कहता है ये बेडू के लिए मैं अलग से लिख रहा हूं, ठीक है। फिर वो कहता है मैं बिंग के लिए लिख रहा हूँ, फिर वो कहता है मैं डिस्कॉर्ड के लिए लिख रहा हूँ, फिर वो कहता है मैं फेसबुक के अपने उसके लिए लिख रहा हूँ, फिर मैं कहता हूँ Google के लिए ये मैं कमांड्स लिख रहा हूँ, ठीक है। फिर वो Google इमेजेस के लिए भी कमांड है, फिर आई आर्काइवर्स के लिए है, ठीक है। There are different search engines. अच्छा, हजारों सर्च इंजन है जी दुनिया में, उसने जो इंपॉर्टेंट सर्च इंजन थे उसके लिए कमांड लिख के बाकी के सर्च इंजन को सारा डिसअलाउ कर दिया। स्टैटिक का क्या मतलब है? स्टैटिक का मतलब है ऑल, एवरीथिंग, एवरीथिंग। अब मेरा सर्च, मेरा रोबोट देख लें, मैंने क्या कहा, मैंने लिख दिया यूजर एजेंट स्टैटिक, कोई नाम नहीं लिखा, नाम की बजाय लिख दिया स्टैटिक। अब स्टैटिक का क्या मतलब है? मैं दुनिया के जितने भी सर्च इंजन है सबके लिए ये बात कर रहा हूँ, सबके लिए यही इंस्ट्रक्शन है मेरी, क्योंकि भाई मेरी छोटी सी वेबसाइट है, दस बीस पेज है टोटल, उसी की दो तीन लाइनों का इंस्ट्रक्शन है, बस वो लिख दिया। अब फेसबुक के पास तो कोई करोड़ों अरबों में पेजेस है ना, मिलियंस एंड बिलियंस पेजेस हैं, तो वो तो जरा ज्यादा डीपली मैनेज करता है चीजों को। क्लियर हो गया? यूजर एजेंट क्या बात करता है कि जी मैं किस सर्च क्रॉलर की बात कर रहा हूँ, ठीक हो गया। और इसी के साथ जो स्टैटिक का वर्ड यूज हुआ वो उसका क्या मतलब है? एनीथिंग या एनी क्रॉलर, कोई भी चीज या कोई भी क्रॉलर। यूजर एजेंट स्टैटिक का फिर क्या मतलब हुआ कि दुनिया में जितने भी सर्च इंजन है मैं उन तमाम क्रॉलर के लिए ये इंस्ट्रक्शन सेट लिख रहा हूँ, किसी एक पर्टिकुलर के लिए नहीं लिख रहा। अगर क्लास में देखिए, मैं एक बात आपको समझाता हूँ, अगर क्लास में आपके पास तीस बच्चे हैं, थर्टी स्टूडेंट हैं, and you are the teacher of that class, और अगर आपने किसी एक बच्चे को इंस्ट्रक्शन देनी हो तो आप क्या कहेंगे? उसका नाम लेकर बुलाएंगे ना।
फॉर एग्जाम्पल अली एक स्टूडेंट है, अली को आपने इंस्ट्रक्शन देनी है कि जी आप ये वाली बुक चेक करवाएं मुझे या नोटबुक, तो आप कहेंगे अली ये वाली नोटबुक निकाल लें। तो पहले उसको मुखातिब करेंगे ना, फिर उसे इंस्ट्रक्शन देंगे। इसी तरह अगर मैं किसी पर्टिकुलर सर्च इंजन की बात करूंगा तो पहले उसे मुखातिब करूंगा, उसे मुखातिब करूंगा यूजर एजेंट करके, यूजर एजेंट Google, अगर Google के लिए कर रहा हूं, ठीक है, यूजर एजेंट Google, उसका नाम लिया, फिर उसे इंस्ट्रक्शंस दूंगा। लेकिन अगर आप पूरी क्लास के लिए एक इंस्ट्रक्शन देना चाहें तो किसी का नाम लेंगे? आप यही कहेंगे ना तमाम बच्चे ये वाली नोटबुक निकाल लें जी, किसी एक बच्चे का नाम तो ना लिया ना, फिर फिर तमाम की बात करेंगे आप without calling any single one name. इसी तरह अगर मैं तमाम सर्च इंजन की बात कर रहा हूं, तमाम सर्च क्रॉलर की बात कर रहा हूं, तो मैं यूजर एजेंट में नाम की बजाय स्टैटिक लिख दूंगा बस। स्टैटिक का ये मतलब है मैं तमाम सर्च इंजन की बात कर रहा हूं। मेरी बात को फॉलो कर रहे हैं? कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? समझ लग रही है ना ये चीजें? ओके। अब दूसरी चीज हो जाती है यूजर एजेंट की बात समझ लग गई, स्टैटिक की बात समझ लग गई। अब दूसरा पैरामीटर है अलाउ डिसअलाउ। अलाउ का मतलब है कि भाई कोई भी क्रॉलर ये काम कर सकता है, डिसअलाउ का मतलब है ये काम नहीं कर सकता। नाम से जाहिर है ना, अलाउ मीन तो यू आर अलाउड, डिसअलाउ का मतलब यू आर डिसअलाउड। समझ लग गई ये बात कि अगर मैं अलाउ करके कोई चीज लिखूंगा तो मैं कहूंगा भाई ये आप अलाउ है आपके लिए, और अगर डिसअलाउ करके लिखूंगा तो मतलब ये डिसअलाउ है। जी तमाम सर्च क्रॉलर में यूजर एजेंट में Google भी आ जाएगा, Google भी उसी का हिस्सा है ना। यहां तो कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। अब एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, अगर क्लास में थर्टी स्टूडेंट हैं और आपने ये कहना है कि जी ये दो बच्चे क्लास में अलाउड हैं और ये अट्ठाईस बच्चे क्लास में आना अलाउड नहीं है, कोई भी रीजन है, तो आप क्या इंस्ट्रक्शन देंगे? बच्चों के नाम हैं, चलें जी ट्वेंटी सिक्स स्टूडेंट और उनके नाम ए बी सी है, पहले बच्चे का नाम ए, दूसरे का बी, तीसरे का सी। ए और बी क्लास में अलाउड हैं, C D E F G H ये अलाउ नहीं है। तो आप ये कहेंगे ना कि ए अलाउड बी अलाउड, बस भाई ये दो बच्चे अलाउड हैं क्लास में, तो इसका क्या मतलब हो गया, बाकी के 24 स्टूडेंट क्लास में डिसअलाउड ऑटोमेटिकली, उन्हें डिसअलाउड मेंशन करने की जरूरत नहीं है। मेरी बात समझ लग रही है ना?
या चलें एक और एग्जांपल देता हूं आपको समझाने के लिए। अगर क्लास में आपके पास 50 स्टूडेंट हैं, आपने उनका एग्जाम लिया, एग्जाम लेकर आपने रिजल्ट दिया, रिजल्ट में आपने सिर्फ ये बताना है कि कौन से बच्चे पास हैं कौन से फेल हैं। अब क्लास में 47 बच्चे पास हो गए और तीन बच्चे फेल हो गए, तो आपके लिए क्या आसान है, आप 47 के नाम लेकर बताएंगे कि ये पास हो गए हैं या आप तीन बच्चों के नाम लेके बताएंगे कि ये फेल हो गए हैं? क्या आसान है? मैं तीन फेल वाले बच्चों का नाम लूंगा, भाई स्टूडेंट वन, स्टूडेंट टू, स्टूडेंट थ्री, ये तीन फेल हैं, बाकी क्या है ऑटोमेटिकली पास है। मेरी बात समझ लग रही है ना? लेकिन अगर 50 की क्लास में पास ही सिर्फ फॉर एग्जांपल दो बच्चे हुए, 48 फेल हो गए, तो अब बताएं कि मैं फेल वालों का नाम लूंगा या पास वालों का नाम लूंगा? पास वालों का। एग्जैक्टली मैं कहूंगा भाई स्टूडेंट वन, स्टूडेंट टू पास है, बाकी सारे फेल हैं ऑटोमेटिकली। बात समझ लग गई? इसी तरह अगर अलाउड की ज्यादा इंस्ट्रक्शंस होंगी तो मैं अलाउ की कमांड लिख के वो कर दूंगा और बाकी सारी डिसअलाउड कर दूंगा पूरी की पूरी वेबसाइट। लेकिन अगर डिसअलाउ की इंस्ट्रक्शंस हुई, यानी कि डिसअलाउ वाले कम पेज हुए, तो मैं डिसअलाउ का लिख के बाकी सारा अलाउड कर दूंगा ऑटोमेटिकली। अब ये देखें, अब इस वेबसाइट में डीजीएस में सब कुछ अलाउ करना था ना, सिर्फ एक पेज था जो मुझे डिसअलाउ करना था। मेरे लिए अगर अलाउ की लिस्ट बनाऊंगा तो वो बहुत लंबी लिस्ट बनेगी, तो मेरे लिए क्या आसान था कि मैं अलाउ की लिस्ट बनाने की बजाय डिसअलाउ की लिस्ट बना दूं कि भाई ये पेजेस वाला जो पेज है ना, पेजिनेशन वाला पेज, ये डिसअलाउ है, बाकी के पेजेस क्या हो जाएंगे ऑटोमेटिकली अलाउड। ये मेरी बात समझ लग गई? आप फॉलो कर रहे हैं ये अलाउ डिसअलाउ के कमांड को? अब मैंने ये एक पर्टिकुलर पेज डिसअलाउ कर दिया, Google को मना कर दिया कि भाई ये नहीं पढ़ना, तो फिर बाकी के पेजेस के लिए क्या कमांड जा रही है ऑटोमेटिकली कि बाकी पढ़ लें भाई। अगर इसमें 50 पेज हैं और एक पेज से मैंने मना करना है सिर्फ Google को, तो मैं जिससे मना करना है सिर्फ वो लिख दूंगा कि भाई ये पेज डिसअलाउ नहीं है, सॉरी ये पेज डिसअलाउ है आपको, ये पेज नहीं आप पढ़ सकते। तो इसका क्या मतलब, बाकी के 49 आप ऑटोमेटिकली पढ़ सकते हैं, यही मतलब हो गया ना। या दूसरा तरीका क्या है मेरे पास कि मैं 49 पेज उसे बताऊं कि ये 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 अलाउड है, वो मेरे लिए ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो मेरे लिए आसान क्या है, डिसअलाउ वाला बता दूं, अलाउ वाला ना बताऊं, बाकी सारी वेबसाइट ऑटोमेटिकली अलाउड है। समझ लग गया अलाउ और डिसअलाउ का कंसेप्ट?
यही काम बेसिकली फेसबुक करता है। अब फेसबुक के पास बिलियन एंड मिलियंस पेजेस हैं, तो वो कहता है मैं मिलियन पेजेस की लिस्ट बनाऊंगा तो मेरे लिए बड़ा मसला हो जाएगा। उस, और जबकि डिसअलाउ वाले पेज टोटल कोई दस पंद्रह पेज हैं, उसने जो दस पंद्रह पेज हैं वो उसके डिसअलाउ की लिस्ट बना दी। उसने कहा भाई Google ये वाले पेज नहीं मेरे पढ़ने, बस बाकी पूरी की पूरी वेबसाइट तो पढ़ सकता है। इसलिए उसने डिसअलाउ लिख के उन पेजेस के नाम लिख दिए। You got my point? अच्छा, ये जो Robots File वाला कंसेप्ट है ना, ये बड़ी अच्छी तरह समझ लें। आप बिलीव नहीं कर सकते इस Robots File की वजह से ना बहुत सारे लोगों की वेबसाइट का बेड़ा गर्क हो जाता है। अच्छी खासी ट्रैफिक आती आती जीरो पे चली जाती है, डायरेक्ट जीरो पे। बड़ा क्रिटिकल चीज है ये, ठीक है। ये अलाउ डिसअलाउ का है। फिर नल और एम्प्टी, नल का मतलब है नथिंग, यानी कि एम्प्टी, अगर मैंने कुछ भी नहीं लिखा, ठीक है। अगर मैंने स्लैश लिख दिया तो इसका मतलब एवरीथिंग। अच्छा, ये भी मैं नहीं बताता, ये वीडियो सुनिएगा, उसमें ये सारी चीजें डिटेल में है। अब ये देखें, dealing with a specific type of URL, ये देखें, ये वही एग्जांपल है जो मैंने यहाँ पे दी हुई है, क्योंकि अपनी ही वेबसाइट की एग्जांपल मैंने करवाई थी। फिर हम साइट मैप उसे सबमिट करवा देते हैं। ये इंपॉर्टेंट नोट है, ये पढ़िएगा, समझिएगा, ये मैं नेक्स्ट क्लास में आपसे पूछूंगा, डिस्कस करूंगा। ये फिर Robots File कैसे बनानी है उसका सैंपल वन ये देखें मैंने करके दिखाया, फिर सैंपल टू करके दिखाया, फिर सैंपल थ्री करके दिखाया, ठीक है। ये फिर मैंने इंपॉर्टेंट नोट्स लिखे हुए हैं, ये रीडिंग मटेरियल है, यहाँ पे जाके आप इसको रीड भी कर सकते हैं, ठीक है। ये लेक्चर नोट्स हैं। अब देखें, इससे ज्यादा डिटेल में मेरे ख्याल में कोई ना आपको पढ़ा सकता है, ना समझा सकता है, ना लेक्चर नोट्स आपको बना कर दे सकता है, और वो भी फ्री में, ठीक है। ये सारी चीजें मैंने लेक्चर के दौरान पढ़ाता भी गया और फेसबुक पर ही नोट्स भी बनाता गया था। समझ लग गई? अब ये आपकी असाइनमेंट है कि आपने ये दो वीडियो सुननी है और उसके बाद ये लेक्चर नोट्स पढ़ने हैं और फिर मुझे बताना है कि Robots.txt की आपको कितनी अच्छे तरीके से समझ लगी है। क्लियर होगी जी ये बात? यहां तक कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा वो है साइट मैप डॉट एक्सएमएल। मुझे देखने दें, पता नहीं मैंने साइट मैप पे कोई वो दिया हुआ है लेक्चर या नहीं। Let me check site map.
नहीं, important most pro local SEO. अगर मीनवाइल कोई क्वेश्चन है तो आप क्वेश्चन पूछ लें। नहीं, जिस साइट में आपका लेक्चर नहीं है वो मुझे खुद पढ़ाना पड़ेगा लगता। साइट मैप बहुत आसान है, कोई मसला नहीं, वो तो बिल्कुल बच्चों वाली चीज़ है। क्लियर हो गया जी, आज के लिए इतना ही काफ़ी है मेरे ख्याल। नेक्स्ट क्लास में मैं Robots से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछूंगा और फिर साइट में आपको आगे एक्सप्लेन कर दूंगा, और फिर नेक्स्ट क्लास में हमारा इंशाल्लाह एक ही क्लास में Technical SEO कंप्लीट हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है ना Technical SEO में समझने के लिए, वो क्या है? Users Experience, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज। अगर Users Experience आपको समझ लग गया ना तो समझ लो आपकी जीत है। Users Experience, क्योंकि Google जो है ना रैंकिंग और Users Experience की बेस पे देता है। Users Experience को ही काउंट करने के लिए वो Bounce Rate चेक करता है, Session Time चेक करता है। फिर इसी Bounce Rate को बेहतर बनाने के लिए देखें हमने वेबसाइट की स्पीड बेहतर बनाई, नेविगेशन। अब एक बंदे को कोई चीज मिल ही नहीं रही है तो वो क्या करेगा, आपकी वेबसाइट एग्जिट कर देगा। फिर उसके लिए हमने कुछ और Technical SEO फैक्टर देख रहे हैं जिसमें रोबोट है, साइट मैप है, इसके अलावा भी काफी सारे टेक्निकल फैक्टर्स हैं जो कि हम वन बाय वन देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। क्लियर हो गया जी, आज के लिए इतना ही है। अगर कोई क्वेश्चन है जल्दी से पूछ लें, otherwise let's end this class. ठीक है जी, थैंक यू सो मच, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।